हेलो गाइज, आप सभी स्टूडेंट को बताना चाहूँगा जो कि अभी अभी इंटरमीडिएट पास किए हैं, यानी कि क्लास ट्वेल्थ पास किए हैं और वे Ranchi यूनिवर्सिटी के किसी भी कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, यानी कि बीए, B.Sc, बीकॉम की पढ़ाई करने के लिए, यानी कि आगे की पढ़ाई करने के लिए एडमिशन लेना चाहते हैं, तो उन लोगों को बता दूं कि Ranchi यूनिवर्सिटी के द्वारा एडमिशन फॉर्म जारी कर दिया गया है, यानी कि आप लोग अप्लाई कर सकते हैं Ranchi यूनिवर्सिटी के किसी भी कॉलेज में। और चलिए हम लोग देखेंगे इस वीडियो में कि कब से कब तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं एडमिशन फॉर्म और कहां पर से आप लोग को अप्लाई करना है ये भी मैं बताऊंगा, क्योंकि आप लोग नए नए कॉलेज में एडमिशन लेंगे तो कैसे एडमिशन लेना है ये भी आप लोग को पता नहीं है, तो इसीलिए मैं आप लोग को इस वीडियो में बताऊंगा कि यहाँ पर से अप्लाई करना है। लेकिन आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि बहुत लोग सीयूटी का एग्जाम दिए हैं या फिर सीयूटी का फॉर्म भरे हैं, ठीक है, अभी एग्जाम भी चल रहा है, तो सीयूटी के एग्जाम से सिर्फ झारखंड के किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं होने वाला है, किसी भी कॉलेज में एडमिशन नहीं होने वाला है। आप लोग जब तक ये फॉर्म अप्लाई नहीं करेंगे तब तक आपका एडमिशन नहीं होगा, आपका लिस्ट में नाम नहीं आएगा। तो चलिए हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि ये फॉर्म कौन सा है, कहाँ से अप्लाई करना होता है, किस तरह से अप्लाई करना होता है, सारा डिटेल मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। और एक चीज़ है, आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन से ही अप्लाई कर सकते हैं ये फॉर्म, आप लोग को कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके पास एटीएम कार्ड और आपके पास स्मार्टफोन है तो खुद से अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को पूरा देखिए। और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ऑनलाइन विकास। जो लोग भी चैनल पर नए आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और बेल आइकन को दबा करके रखिए। सबसे पहले आप लोगों को मैं दिखाना चाहूँगा Ranchi यूनिवर्सिटी Ranchi के द्वारा जारी किया गया एडमिशन नोटिफिकेशन। उसके बाद मैं आप लोग को बताऊंगा कि कहां पर से आप लोगों को एडमिशन फॉर्म अप्लाई करना है। झारखंड से कहीं से भी हो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। झारखंड के किसी भी कॉलेज या फिर किसी भी यूनिवर्सिटी का एडमिशन फॉर्म यहीं पर से अप्लाई होता है, जो कि आप लोग को मैं आगे बताने वाला हूं। तो देखिए इस नोटिफिकेशन में क्या लिखा हुआ है, और ये नोटिफिकेशन झारखंड के Ranchi यूनिवर्सिटी Ranchi के जितने भी इसके अंडर में कॉलेज आते हैं उन सभी कॉलेज में लागू होते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर Ranchi यूनिवर्सिटी Ranchi के अंडर में जितने भी कॉलेज आते हैं उसमें आप लोग एडमिशन लेना चाहते हैं तो इस डेट के अनुसार आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा, लिखा हुआ है कि this is for information to all concern that the schedule of admission process of under graduate courses. तो देख पा रहे होंगे यहाँ पर अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया है एज पर एनईपी यानी कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी के तहत यहाँ पे जारी किया गया है, जो कि फोर ईयर का ग्रेजुएशन होता है। आप सभी लोग सुने होंगे, अब चार साल का ग्रेजुएशन होता है, यानी कि बीए करेंगे, बीकॉम करेंगे, बीएससी करेंगे तो आपका चार साल लगने वाला है, जिसको कि एफ why you जी के नाम से जाना जाता है, इसका शॉर्ट फॉर्म है। और यहाँ पे देखेंगे तो एक्सेप्ट वोकेशनल, तो इस नोटिफिकेशन में वोकेशनल का डेट नहीं जारी किया गया है, यानी कि अगर कोई वोकेशनल में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोगों को दूसरा नोटिफिकेशन देखना होगा या फिर आप लोग को मैं अपडेट कर दूंगा जैसे ही आता है इसका फॉर्म, ठीक है। और यहाँ पे सेशन जो होने वाला है देखेंगे तो 2024 से 2028 के बीच आप लोगों का होने वाला है। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि ऑल कंस्टिट्यूएंट Affiliated और माइनॉरिटी कॉलेज, ठीक है, इस तरह का जितने भी कॉलेज हैं Ranchi यूनिवर्सिटी Ranchi के अंडर में आते हैं, वो सभी कॉलेज का एडमिशन फॉर्म जारी कर दिया गया है, जिसके लिए कि आप लोगों को चांसलर पोर्टल पे जाकर के अप्लाई करना है, ठीक है। तो वो मैं बताऊंगा चांसलर पोर्टल कहाँ पे जाना है, चांसलर पोर्टल क्या होता है, किस तरह से दिखता है, सारा चीज़ मैं बताऊंगा, आप लोग को लिंक भी दे दूंगा। तो उससे पहले देखिए यहाँ पर कि कब से कब तक आप लोग अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर देखिए application submission period for admission in college through chancellor portal, आप लोगों को चांसलर पोर्टल के जरिए अप्लाई करना है, जिसका लिंक यहाँ पर दिया गया है, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दिया हूँ। तो वहाँ पर टच करके आप लोग डायरेक्ट चांसलर पोर्टल पे जा सकते हैं। और मैं आगे भी बताने वाला हूँ चांसलर पोर्टल किस तरह से दिखता है। तो यहाँ पर देखिए डेट 10/5/2024 से लेकर के 30/5/2024 तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि 10 मई 2024 से लेकर के 30 मई 2024 के बीच आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ सिलेक्शन लिस्ट कब पब्लिश होगा, तो यहाँ 4/6/2024 को, यानी कि 4 जून 2024 को जारी हो जाएगा। आप सभी लोग जान रहे हैं कि 4 जून को क्या होने वाला है, इलेक्शन का काउंटिंग होने वाला भी है, ठीक है। तो इसी दिन जारी होगा ऐसा नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है, लेकिन मेरे ख्याल से 4 जून को सभी कॉलेज जारी नहीं कर पाएंगे, ठीक है, इसके बाद ही जारी होगा। लेकिन एक डेट दिया गया है कि 4 जून को जारी हो जाएगा, सभी कॉलेज नहीं जारी कर पाएंगे, इसीलिए आप लोग 4 जून को ही इंतज़ार मत कीजिएगा, बाद में भी आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप लोग को देखने के लिए नहीं मिलेगा। यहाँ पर देखिए थर्ड में लिखा हुआ है पीरियड ऑफ डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, कब से कब तक आप लोग एडमिशन ले सकते हैं, यानी डॉक्यूमेंट अपना वेरिफिकेशन किस तरह से कराएंगे, कहाँ जाकर कराएंगे। जैसे कि आप लोगों को कॉलेज जाके अपना एडमिशन के लिए डॉक्यूमेंट जमा करना होता है, तो कब से कब तक जमा करेंगे, तो 5/6/2024 से लेकर के 13/6/2024 जिसका भी फर्स्ट लिस्ट में नाम रहेगा वो लोग एडमिशन लेंगे। अगर सीट बचता है तो यहाँ पर लिखा हुआ कि student with valid CUET score may apply, those not having CUET score may also apply on this on the basis of twelfth marks. तो यहाँ पर आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग सिर्फ फॉर्म भर के छोड़ मत दीजिएगा। अगर आप लोग सीयूटी का एग्जाम दिए हैं, जैसे ही मार्क्स आता है तो सीयूटी को अपडेट कर दीजिएगा चांसलर पोर्टल में, ठीक है। जैसे ही सीयूटी का रिजल्ट आता है वैसे ही बता दूंगा आप लोगों को कि किस तरह से अपडेट किया जाता है। उसके बाद आगे लिख रहा है कि अगर जो लोग सीयूटी नहीं अप्लाई किए हैं, ठीक है, यानी नहीं भरे हैं, एग्जाम नहीं दिए हैं, तो वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं और अपना एडमिशन ले सकते हैं, जिसका यहाँ पे ट्वेल्थ बेसिस पे एडमिशन होगा। और जो सीयूटी का एग्ज़ाम दिए हैं उन लोगों का सीयूटी का स्कोर के अनुसार ही होगा, ठीक है। Preference will be given to student with valid CUET score. यहाँ पर सबसे पहले सीयूटी वाला को लिया जाएगा एडमिशन, उसके बाद बिना सीयूटी वाला का, ठीक है। लेकिन आप लोगों को ये फॉर्म भरना ज़रूरी है जो सीयूटी में है और नॉन सीयूटी है, मतलब जो सीयूटी के एग्जाम दिए हैं वो भी भरेंगे और जो नहीं दिए हैं वो भी भरेंगे, ठीक है। तो इस तरह से है। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि अगर फर्स्ट लिस्ट में नाम नहीं आता है तो आप लोग छोड़ मत दीजिएगा, सेकेंड लिस्ट ज़रूर जारी होगा, ठीक है, थर्ड लिस्ट ज़रूर जारी होगा, क्योंकि एक ही बार में सभी लोग एडमिशन नहीं लेते हैं। इसीलिए अगर आपका कम मार्क्स है तो आप लोगों को बीच बीच में चेक करते रहना है कि आपका कॉलेज का लिस्ट निकला या नहीं निकला, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ भी है कि admission may continue further if the seat remain vacant even after beginning of the session, ठीक है। जब तक सेशन में पूरा नहीं होता एक सेशन का एडमिशन सीट, तब तक यहाँ पे एडमिशन लिया जाएगा।
और सेकेंड नंबर में देखिएगा तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि every student has the facility to apply in one or more subject or more than one college as per their choice using his her single login on Chancellor portal. यानी कि आप लोग एक ही लॉगिन से, यानी चांसलर पोर्टल का एक ही लॉगिन आईडी बनाइएगा, उसी से बहुत सारे कॉलेज में, यानी एक से अधिक कॉलेज में एक से अधिक सब्जेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। अलग कॉलेज के लिए या फिर अलग यूनिवर्सिटी के कोई भी कॉलेज में आप अप्लाई करना चाहते हैं उसके लिए अलग से लॉगिन आईडी बनाने की ज़रूरत नहीं है। और चलिए देखते हैं कि कहाँ पर से अप्लाई करना है आप लोगों को।
झारखंड के किसी भी यूनिवर्सिटी या फिर किसी भी कॉलेज का एडमिशन फॉर्म अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को सर्च बार में लिख देना है चांसलर पोर्टल लिख करके, ठीक है, चांसलर पोर्टल लिख करके, चांसलर पोर्टल, ठीक है, आप लोगों को मैं बार बार बोल रहा हूँ, चांसलर पोर्टल लिख करके आप लोग सर्च कर दीजिएगा, ठीक है। इस तरह से सर्च कीजिएगा तो सबसे ऊपर में ही आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा झारखंड के लोगों के साथ चांसलर पोर्टल, इसी पे टच कर दीजिएगा। जैसे ही टच कीजिएगा तो आप लोगों के सामने चांसलर पोर्टल का ऑफिशियल वेबसाइट खुल करके आ जाएगा, जो कि कुछ इस तरह से दिखता है। ये झारखंड गवर्नर का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर गवर्नर का आप लोग पिक्चर भी देख पा रहे होंगे, श्री सी पी राधाकृष्णन का, ठीक है। तो यहाँ पर से आप लोगों को अप्लाई करना है। यहाँ पर मैं आप लोगों को डेट भी दिखा देता हूँ कि कब से कब तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, जिसके लिए आप लोग देखेंगे यहाँ पे नोटिफिकेशन पे। तो चलिए मैं आप लोग दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पर Ranchi यूनिवर्सिटी देखिए, आर यू जिसका शॉर्ट नेम है, तो यहाँ पे देख सकते हैं आर यू Ranchi यूनिवर्सिटी। और यहाँ पे देख पा रहे होंगे सेम डेट है दस पाँच दो हज़ार चौबीस से लेकर के तीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक आप लोग अप्लाई कर सकते हैं यूजी के लिए, यानी अंडर ग्रेजुएट के लिए, बीए बीएससी बीकॉम में एडमिशन के लिए। इसी तरह से और भी यूनिवर्सिटी का निकला हुआ है, यहाँ पर देख पाएंगे तो यहाँ पर डीएसपी एमयू का भी निकला हुआ है, और यहाँ पर S
का भी निकला हुआ है, ऊपर में देखिएगा BBMQ का भी लिखा हुआ है। तो आप लोगों को मैं Ranchi यूनिवर्सिटी को बता रहा था तो दिखा दिया Ranchi यूनिवर्सिटी का। तो यहीं पर से आप लोग को अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए क्या प्रोसेस होता है और जानना चाहते हैं कि चांसलर पोर्टल में online admission form mobile phone से किस तरह से अप्लाई करना है, तो आप लोग को एक वीडियो देखना होगा। उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया हूँ, वहाँ पर जाकर के आप लोग देखिएगा। तो मैं सारा प्रोसेस आप लोग को मोबाइल से अप्लाई करके बताया हूँ। जिस तरह से मैं बताया हूँ उसी तरह से अगर आप लोग अप्लाई करते हैं तो अपना फ़ोन से ही आप लोग अपने घर बैठे ही अप्लाई कर सकते हैं अपना एडमिशन फॉर्म। और अगर कहीं पे आप लोग को समझ में नहीं आएगा तो आप लोग कमेंट करके पूछिएगा, मैं आप लोग को ज़रूर बताऊंगा और आप लोग को जरूर सहायता करूंगा। तो आप लोग देख रहे थे यूट्यूब चैनल ऑनलाइन विकास। अभी तक चैनल को जो लोग भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ताकि लिस्ट जैसे ही पब्लिश होता है तो आप लोग को मैं अपडेट कर दूं, आप लोग को सबसे पहले पता चल जाए कि लिस्ट में आपका नाम है या नहीं, आप लोग देख सकते हैं। अगर आपको पता नहीं चलता है तो आपका एडमिशन छूट भी सकता है, इसीलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन को दबा करके रखिएगा, ताकि आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए और पता चल जाए कि आप लोग का लिस्ट जारी कर दिया गया है। ठीक है, और आप लोगों के भी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।